लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चैनल्स को सब्सक्राइब करें और डेल आइकुन को प्रेस करें लेटेस्ट अपडेश्ट को साथ्सा शुत्रक्सराँ बालां साक्ससुत्रकमांदलूं दक्तर वस्त्रांग्चतुर्हस्तां अल्सवाहनसंष्थितां स्रीरिग्वेदक्रतोस्थ्सांगां उस्षर्वदेव नमस्तां नम्मानी ब्रह्मदेवत्यां भ्रह्मलोकलिवार सिंए आवा हया म्याहम आवा हया म्याहम राजा अश्वपती रानी मालवी तुम दोनों ने पुत्र की प्रापती के लिए अठारा वर्ष मेरा जाप किया उपासना की और ये के द्वारा मेरा आवाहन किया इससे मैं बहुत प्रसन हूँ किन्तु तुम्हारे भागे में पुत्र का योग नहीं निराश नहो मैं तुम्हें एक ऐसी तेजस्वीनी कन्या का वर्दान देती हूँ जो पुत्र से भी बढ़कर होगी समस्त संसार में अपने सत्कर्मों से कुल्स की कीर्थी उचवल करेगी जाय मातेश्वरी मेरे तो आखे चकाच ओल गई जन्य भाग सूरज का पेज चंद्रव मा का रूप माराज की जय हो राजमाता ने कन्या को जुनम दिया है तीजस्मीनी समचकारी जाय मातेश्वरी नारायन नारायन पधारिय देवर्शी, मातेश्वरी की दया से हमारी साध पूरी हुई, हमारे घर कुल दीती का आई, नाराय, नाराय शुभम मंगलम, शुभम मंगलम इस मंगल अवसर पर आपके चरण यहां पढ़े हैं, तो कन्या का नाम करण भी आप ही के शुख्ष्री मुख से हो, एक कन्या मातेश्वरी Гायत्री के वर्दान का फल है, गायत्री, सरस्वती, सावित्री, ये सभी उनीके नाम है, कन्या के लिए सावित्री नाम उत्तम होग जगत में कोई ना किसके समान यही कहते हैं वेद पुरान नमो नारायन नारायन नमो नारायन नारायन यह भारत है रत लोगी खान क्या अधबुत कन्या यह जनमी यहां पे प्यारी प्यारी भवसागर की लहरों में वो कभी ना हिम्मत हारी यह सत्यां हुई महान जगत में कोई ना इसके समान यही कहते हैं वेद पुरान नमो नारायन नारायन नमो नारायन नारायन नमो नारायन यह भारत है रत लोगी खान कि बड़ी पावन है इस धरती की मंजन को मलनारी कभी कभी बनती फुलवारी कभी कभी चिनगारी कि इसे है इश्वर का बर्दान जगत में कोई न इसके समान यही कहते हैं कि दुरान नवो नारायन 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 मातेश्वरी मनुष्य का जन्म, सुख, दुख और कर्म के गठबंदन के साथ ही होता है सुख में पहक न जाओ, दुख से दर न जाओ और जीवन परियंत, सत कर्म का साथ न छोटे, ऐसे शक्ति देना तुम ही गायत्री, तुम ही सावित्री, तुम ही सरस्वती हो, मातेश्वरी आरिय, ऐसी सुलक्षनी बेटी मिली भी, तु उसके योग्यों वर नहीं मिलता आश्चरिय तो यह है मालवे, कि सावित्री को मागने का साहज कोई भी राजकुमार नहीं करता ऐसी रूपवती, गुणवती कन्यापत, रिजनी के बदले देखते ही झेप जाता है नारायन, नारायन, सूरज के आगे दीपत को झेपना ही पड़ेगा, महराज अश्वपती तेजस्वी कन्या का हाथ, कोई महा तेजस्वी राजकुमार ही पकड़ सकता है महा मुनी, विवा के योग्य हो जाने पर कन्यादान न करने वाले माता पिता अपराधी माने जाते है सावित्री का कन्याकाल पीतने पर है, अब आप ही उपाई बताईए नारायन, नारायन, किसके मन कौन भाय, मैं क्या जानू अच्छा तो यह हो, कि सावित्री को ही अपना बर ढूमने दिया जाए, आपकाज महाकाज कन्या अपना बर स्वयम ढूंडे, अरसा कभी नहीं हुआ मुनी राज जो कभी नहीं हुआ वो करने की शक्ति सावित्री में दिखाई दे रहिए, रानी मालवी आकाज गंगा में नहाने से सावित्री वंचित क्यों रहे? मुनी राज को प्रेनाम जुग जुग जीओ, सावित्री कभी-कभी यात्रा कभी आनंद लिया करो, बेटी किन्तु, किन्तु मुनी राज, माता-पिता की आज्या? महामुने की इच्छा ही हमारी आज्या है, बेटी आजी महामुत्री सुकेशी के साथ यात्रा का परवंद करवाता हूँ नाराय, नाराय बच्छा, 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 बच् अभी सुकन्या अरे तुछी कहीं लगा तो नहीं नहीं सुकन्या तेरा अलट पर अभी तक नहीं गया खोडों की रास और रसता छोड़ कर तुम बवंदर के तऱ कहां परतक रही है अरे पटकती लटकती तेरे पास्त पहँच गी सकी चुच गही राथ में मुझे पटक दि होता तो तु आज की से दाढ़ती तु रान पखेरू सके तेरे शत्रों के तो बधाई दे मेरे खोड़ों को खोड़ों को बधाई हाँ सकी कौन जाने तुस्से भेज कराने के लिए रास्ता चुड़कर भागाए हो चल नटखट कहीं कि अरे ये देरा डंडा लेकर तु कहा चल पड़ी ये तो बता बता ना सब बताऊंगे पहले तु एक बात बता पोच सकी तुझे कभी मन जहाँ वर ठुड़ना पड़े तो कैसा धुंड़ेगी मैं के धुंड़ूंगी वही धुंड़ता फिरे का हूं तो क्या जोब भी देखा उसे तु वर मान लेगी ऐसे वैसे को कैसे मान लोंगी मैं तठाउक बजा कर देखूंगी क्या कि वो मेरे पिताजी से भी बड़े बाप का बेटा है या नहीं वीर हटा कठा संदर युवराज फिर वो मेरे साथ रास यासन पर बैठे तो लगे कि सकन्या का पती यो वो के है अच्छा मेरी भ अब क्या को देखो तो तारी तोड़ लाने के लिए चल पड़ी लो या भी नब तबदी अच्छा अब तु अपने मन की बात बता मैं मैं? में? मेलका, मेलका तु ही बता, तू कैसा वर्चुनेगी? जिसके बड़े-बड़े बाल हो और पिचके हुवे गाल हो जैसे हुप बंदर अच्छा चम्पा, तू बता, कैसा पती भुना चाहिए? मैं बताओं? हाँ, हाँ, बता ना? जो कुले मचका कर कमर लचका कर चले तो देखने वाली धूखे में पड़ जाए लड़का है यह लड़की अरे? अरी? सब के मन की बात तो उगलवानी और अपने जकार तक नहीं ली बड़ी चंथ है बता, तुछे कैसा चचेगा? जड़ चाएगा तो बता दूगे अच्छा, तो पती धुड़ने निकली है अरी, पर कुछ बताएगी नहीं तो धुड़ने की कैसे? तुझे पता नहीं होगा बता? बता काला, बोरा, लंगडा, पोड़ा, पत्रा, किसे कर? बस-बस, चुप हो जाओ सुन्दर तासे आँखों को, ख्षनिक सुक मिलता है, सुकन्या जीवन का पूरा सुक प्राप्त करने के लिए कुण आवश्चक है कैसे गुण? नारी का जीवन पथन्य करे ऐसा साथी हो जो सवभाव से पुर्शार्थी जीवन में सयमी और चरित्र में उंचा हो ओ, लगता है तुने अपना जीवन साथी धून लिया है नहीं, रिपगली यही भारतों मेरे माता-पिता ने मेरे कंदे पे डाना है और जिसके लिए तुछे मेरे साथ चलना होगा अच्छा? तो चल मैं भी अपनी माता-पिता से चुट्टी ले लिए चल प्रजाब महराच, महराच, चलना पीची को आदे हमारी आईवाजी खेती, उजादी मेरे दोलो हाथ रसकी चटकर से निकम्मेका धिये गए अर्जादा रसकी तकर से? हाँ माई बाप अब हमारे बाल बच्चों का पिर्ट कौन भरेगा? कौन था रसकने वाला? धूर उलाते हुए पवान की तरह रथ भाग रहा था अंदाता रसकने वालों को तो नहीं पहचान पाये पर पता का लगी थी सूरज की हमारे राजी का प्रतिर? प्रदान मंत्री गोडों को वश्मिना करते हैं तो आज मैं आपके सामने कीवीत नहीं होती सुकन्या अपना लहू पसीना ये करके अनुपडाने वाले इन किसानों की कितने बड़ी हानी की है ये जानते हो महराज हानी लाब की समझ मनुष्य में होती है पशुपशु है सुकन्या वीवश्च थी वीवस्दा में भी अपराज अपराध है सुकन्या को बसंततृ जिखने तक राज भवन्ते बहार पाउन नरक्ने का धन दिया जाता है सुकन्या किसानों की हाने की फुरती राज को उस्ते की जाए प्रदान मंत्री जो अग्या राजेश्वर वसंत्रु तुब इतने तक राज को उनके बाहर पावर रखू क्या इन मुर्थियों के आगे आखे बाती रहू दीवारों से माता टोकती रहू बंद की वाड़ों में घुटती रहू पगली सोच तो तेरे पिता तुझे दढ़ नहीं देते तो प्रजा उन्हें पक्षपाती कहती अन्नाई कहकर पुकारती क्या ये तु सुन सकती सह सकती सखीर माता पिता की आग्या का पालन ही जनतान का करतव्य है और फिर बसंट रुत तो हसते खेलते चुटकियों में यू बीच जाएगी तेरा क्या हो मैं बंदी में तेरा साथ भी नहीं दे सकती मेरी चिंता छोड़ सके कर्म फोमी में जीवन और भागी की लड़ाई तो होती ही रहती है निवट लोगी सावित्री माता पिता की चिंता का बोध तुमने अपने सिर पर उठा लिया है हमारा आशिरवाद है तुम्हे सफलता मिले ब्रगवान तुम्हे मनोवांचीत वर मिलाये बेती अरे मुन्हे जल्दी से बंठन क्या आजा राजा आशुपती की बेटी सावित्री आई है तुझे देखने मुझे देखने सावित्री मुझे क्या देखेगी मां सावित्री जावित्री कवित्री जंत्री मंत्री तंत्री सबको एक हाफ में देख रूंगा अरे वो तेरे साथ लड़ने नहीं आई है तो क्या साथ पढ़ने आई है अच्छे अची बाते करने आई है तुम भी माँ पीछे की बात आगे और आगे की बात पीछे करके गोटाला कर देती हो हमारा कुमार विद्ध्याले से अभी अभी निकला है उसको बाहर का कुछ भी घ्यान नहीं है फिर पुर्ष बाहर बीतर का पुछोगी तो गोटाला हो जाए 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 बारी जाए तुम से चोटी है चोटी हो या बड़ी नावी माता का स्वरूफ है सत्य है और पुरुष बालक का स्वरूफ होता है ये मानने वाले को आज एवन कुमारा रहना चाहिए अखंड ब्रम्हचारी अश्राओंखो विलगचीत करने वाले संदरियपर हिमालाई को भी हिला देने वाले यववन पर मदर निच्छावर है तेखते ही इस तुंदर और यववन पर निच्छावर हो जाने वाले लगता है जीवन का मुल्य नहीं जानती ठीट लगती हो क्या क्या जानती हो जो कुवारी कन्या को माता पिता के घर में चानना चाहिए प्रेम करना जानती हूं मुझसे प्रेम करती हो हां पवित्र प्रेम अच्छ मुझे चाहती हो रिधाय से तो आओ रिधाय से लगा लू प्रेम के आवेश में कहीं प्रेम के पवित्रता नष्ट ना हो जाए यह क्या सावित्री प्रेम के साक्षे बहन के रक्षा भाई के हाद में भाई? नहीं सावित्री नहीं मैंने तुम को पत्णी के रूप में चाहा है पत्ती की आखों से देखा है तो पती की आखों में भाई की पुत्ली बिठा लीजी और नहीं सावित्री नहीं यह नहीं हो सकता है मदन सेन्य आज तक जो चाहा है वो पाकर रहा है सावित्री मैं तुम्हें पत्नी बना कर रहूंगा राजकुमारिये सावित्री दालभात में मुसल्चन कहां से आचपका किसने बुला इस खुषच को सावित्री महराच चंद्रसाय नियन्य की प्रतिक्षा कर रहे हैं हुँ बैती मेरे थ्यान में तुमारे घ्योग अब कहीं कोई राजकुमार दिखाई नहीं पड़ता जहां तुम्हें ले चलू माता पिता की चिंता दूर करने का कोई ना कोई उपाय तो सोचना ही होगा अब तो घर लोटने के सिवा मुझे कोई उपाय नहीं सूचता घर लोटने से तो माता पिता कह दुख और बढ़ जाएगा मैं उनका बोज बन जाओंगी नहीं जोंगी मैं मर जाओंगी पर घर नहीं लोट नहीं लोट नहीं पदली परस्तिती से अतहाश होकर कायब ना चाहिए तीरा से सो समझ को नहले लेने की बेटी शागती से सोचू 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 हमारी फूल जैसी बेटी है कहां कहां भढ़केगी कहीं कुछ हो गया तो जो कभी नहीं हुआ वो करने की शक्ति सावित्री में दिखाई दे रहिए रानी मालवी वो सकता है उसके पेज पर संजोगी रीच जाए तेरा क्या होगा सके मैं तेरा साथ को नहीं दे सकती मेरी जिन्ता छोड़ सके कर्म फोमी में जीवन और भागी की लडाई तो होती ही रहती है निबट लोगी क्या बात है खबराट कैसी राज कुमारी सावित्ली भीतर नहीं है लगता है कहीं चली गई चली गई क्या बात है अरे कुलाडी यहां तो कोई नहीं फेर कहा गे आया विनी मेरी कुलाडी दे दो नहीं तुम लीदिये प्यारे ब्रह्मचारी प्रोड हो तुम जंगल के मन मोह भूल पर अपने आपको निचावर करने वाली एक यक्षकन्या मुष्पर माया जाल हिर्दय किसी को पाने के लिए पागल हो उठे वो माया जाल नहीं प्रेम है इवक्ष प्रेम इस मूल से जिससे वास्तना की गंदारी है फोले ब्रह्मचारी तुमने पोथियों की भाषा पड़ी है हिर्दय की नहीं शब्द रट लिये हैं स्वाद नहीं लिया आओ इस हिर्दय पर हिर्दय निर्लज चरित्रहिनारी का धन है मैं तुम्हें अभी मार ढालता परन तुस त्री को शक्ती मान कर पूचता हूं इसलिए छोड़ देता हूं चले जाओ यह सी तो कभी यहां आने का सहस्त न करना कर दब हो बाड़ बड़ जाब बादो है कर दोूंच कर दो जाब हूए हुआ है प्लाद को अगाना इसे मेरे मारा है बाग कुलाडी से मरा है बान से नहीं ये तो कोई भी कह सकता है राजकुमारी सावित्री जो कहें जैसे कहें प्रेमी मदन मानने को सदा तैयार है प्रेमी का काम है प्रेमी का को बचाना बचा लिया तुम भाशा से निरलच और भावना से विलासी हो प्रेमी नहीं प्रेमी का प्रेमी को पहले पहल यही कहती है निरलच विलासी यो कि प्रेम दोही प्रकार से होता है, चुपके से या जगडे से, इसलिए मुझे तुम्हारी कोई विवानी प्रिया है, तुम्हे पाना मेरा लक्ष्या है. मदन से, मेरा मुझे तोड़ उतर पाने के बाद तुम्हारा ये बर्ताव घौर अपत्ति को ललकार ना है, भला इसी में है कि तुम यहां से चले जाओ. सवित्री, मेरे फंदे से तुम निकल नहीं सकती. चंगी. हुआ हुआ है! वल नहीं और बन गया बावरिया लटु! प्रेमी का ऐसे नहीं मिलती कायर! प्रेमी का पशूता से नहीं, पवित्रता से मिलती है प्रेमी जी पच्जाप, पच्छाप, पच्छाप पच्छाप बच्चा बच्चा आए परमी महाशे जी हाँ झाल झाल चुपके, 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 चुपके चुपके, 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 चुपके आज तो हम धरती की धूप से प्रेम की पायन पहन पाऊ में प्रेम की पायन पहन पाऊ में फिया की गाऊ में आए एक मेहल की सुंदर मैं ना देखो जंगल का गीत हो गए कुछ तुम भरे कुछ हम बहे कुछ तुम भरे कुछ हम बहे दोनों में प्रेप्न वाखे चुपते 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 कितना है मधुरी मिलन इत साथ बंदेर दौमन कितना है मधुरीयन मिलन', एक साथ बंदें दो मन कहने को तो अलग अलग हम, पर तौनों की एक धरकं कहने को तो अलग ंलग हम, पर दोनों की एक धरकं एक छोटी से पहचान, जिन्दगी भरके जीत हो गए कुछ तुम बढ़े, कुछ हम बढ़े कुछ तुम बढ़े, कुछ हम बढ़े तो ना में प्रित हो गए कुछ तुम बढ़े, कुछ हम बढ़े मुझसे लाज कैसी बेटी? मैंने भी ये दिन कभी देखा है कौन हो ये वक्ख? मुझे सत्यवान कहते हैं कहा रहते हो? गवतम रिशी के आश्रम में अपने अंधे माता पिता के साथ अंधे माता पिता? माता पिता के दर्शन? आश्रम में आपके चरन पढ़ने से मैं धन्य हो जाओंगा जय हो कांदेनु माता जय हो आज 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 डेश्रान तो करा दियाना माता पस पूजा वार करना अधिया क्या काम है तो फिर पंडचरंदाजची का क्या काम है तेरी अखंडपत्टि-भक्ति का पालन, पत्नी जो कहे, जैसे कहे, ऊपर से नीचे तर, पत्नी की संपुर्ना सेवा दाज के ना चूले की ना चक्की की, खाने की पक्की क्या कहां? दिखाओ तेरा हुआताल नहीं, चंडिके नहीं, तेरी तुय-स ताल नहीं, त्रताल, छ्वताल, जपताल, बैताल, पाताल, सब कुछ दिखाई दे जाता है, देजिटी. अभी सब ताल एक साहएख दिखातीं। आज तो बावी बड़े प्रेम से आरती उतार रही है, बहुत प्रसन्न है, पूछने की बात नहीं बंदू, समझने की बात है, वो तो आपके आगमन के कारण लज्जावस प्रसन्नता में कुछ कमी रह गई, नहीं तो आरती क्या, बहुत कुछ चलाती उतारती है, गनगोर सत ही है, यह मेरे मित्र पंडित चरंदाज जी, बहुत बड़ जन से वक्य, और यह है उनकी श्रीमतीम, विचारी गव है, बेल है, बेल, फूलों की बेल, रूप रंग से चाल धाल से राजकुमारी लगती है, अरी लगने दे, तू भी तो यम राजकुमारी जी, री, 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 यह है दीन की कुटिया, बैठे हुए मेरे माता पिता है, बेटा, सर्तिवहान, मा, राम पिता जी, महराज तुमेच से, कौन, महराज अशुपती का मंत्री, सुकेशी, सुकेशी, आओ, आओ, बैठ लो, कल्यान हो, तुम कौन, महराज अशुपती की कन्या, कुमारी सावित्री, सुकेशी, सुकेशी, बैठा सर्तवान, पिताजी, बन में अचानक मंत्री महदय से भेट हो गई, इन्होंने हमारी कुटिया देखने की इच्छा प्रगट की, आपकी आग्या लिये भी नहीं, मैंनिया लिया पिताजी, अतिथी सत्कार तो गरस्त धर्म का स्रेष्ट अंग हमारे मित्र अश्वपती और महरानी मानवी सब कुशल से तो है ना, सब भगवान के दया है महराज, किन्तु आप इहां, इस दोशा में, ये भी सब भगवान की ही दया है सुकेशी, मेरे भाई चन्न सेन ने सारा राजपाद चीन लिया, तब से हम लोग यही रह रहे हैं, एक शुब इच्छाने कराया हूं, महराज अश्वपती के सामने, कुमारी सावित्री और सत्यवान के विभवा का परस्थाव रखने के लिए, आपकी आज्या चाहिए, नहीं सुकेशी, कहा फूलों पर पाउधरने वाली सावित्री वीटिया, कहा काटों में भटकने वाल हमारा सत्यवान, कहा राजभवन, कहा ये कुठिया, कन्या जहां भी जाती है, अपना भाग लेकर जाती है, महरानी, कल क्या होगा, कौन जानता है, मेरी आत्मा को ये स्विकार नहीं है, पिता जी, जहां दो आत्माओं का मिलन ही, विवाह की परिभाशा है, मिलन का अनंद ही सर्वस रेष्ट सुख है, वहां शारीरिक सुख दुख का मुल्य, महतुर, तुछ है, बेटी, यवन की आखी, बालक के समान होती है, जो सत्य असत्य को जानी बिना ही, सुन्दर खिलावना देख कर, पाने के लिए मचल उड़ता है, इस बालक ने, यवन की आंधी में भी, सत्य को परखा है, खिलोना रुपे इस काया को, पती, और कुटुम्भी जनों की सेवा में सौपने का, आप सब के सुख दुख को अपना जीवन बनाने का निष्चे किया है, मुझे, मुझे आपके आशिरवात के सिवा, और कुछ नहीं चाहिए पिता जी, किन्तु सत्वान क्या चाहता है, ये तो हमने जाना ही नहीं, माता पिता की आज्या ही, मेरे लिए तुख सब कुछ है, सुकेशी, मित्र अश्वपती से कह सकते हो, ऐसी पुत्र बधू पाकर हम धन्द हो जाएंगे, नारायन, नारायन, बहुत थस रहें, यम्राथ, क्या आप चाहते हैं, कि माय होने लहूँ, नारायन न करे कोई रोये, अम्राच, किन्तो आप जिसका प्राण लेकर आएं, उसके सगे सब मंदी कितना रो रहे हैं, ये तो सूचा होता। पीछे की बात आप सूचे, मैं आगे की सूचता हूँ, ये प्राण एक शरीप झोड़कर, जहां दूसरा शरीप धारण करेगा, वहां कितना आनंद होगा। ये सोचकर, मैं भी अपने नियम पालन का आनंद ले लेता। तो लीजिये आनंद, पालिये नियम ना आ रहा है ना। नारग जी, आप शोख मनाने जा रहे हैं। आशिरवाद देने जा रहा। किसका भाज जगने वाला है। राजा अश्वपती की कन्या सावित्री का, जिसका वागदान, राजा अध्यूमत सेन के पुत्र सत्यवाद से होने जा रहा। सत्यवाद से? नारग जी, आप का शीजवाद कहीं अभी शापना बन जाए। यह शंका है यह चनवती। चेतावु, सत्यवाद के आयू केवल एक वर्ष की शेष रह गयी है। केवल एक वर्ष की established, सैयम और सत्कर्म से आयू भी बढ़ सकती नहीं, एक वर्ष बात सत्यवाद के मित्यों विदी का विधान है। कर्म का फल भी विधी का ही विधान है यहम राज। वो सकता है सत्कर्मों के फल सुरू विधाता को भी अपना विधान बदलना पड़े नारत जी यह केवल गम है यम अर्थात नियम इसे कोई भी शक्ती नहीं पदल सकती यह समय सिद्ध करेगा अच्छा हुआ आप पथारे सावित्री को आपने संथाई इस पंगली ने ऐसा वर चुना है जिसका न ठोर न ठीकाना आशु बहाते जीवन जाएगा सावित्री से आइसी भूल नारायन नारायन कौन है वो वर आश्रम निवा से ज्युमत सैन का पुत्र सत्यवार सत्यवार नारायन नारायन वर तो सभी प्रकार से योग्य ही चुना है राजन किन्तु किन्तु क्या मुनी राज कहें ना सत्यवार अलपायू है अलपायू आज़ा अब केवल एक वर्ष की एक वर्ष की सावित्री यह चानकर भी सत्यवार का विचार करना पागलपनी होगा बेटे हट छोड़ दे पिता का अग्रम माम ले पिता जी उनकी आयू एक वर्ष की हू या एक दिन की आपकी बेटी उन्हें आत्मसमरपन कर चुकी है ऐसा ब्या करने से तो क्वारी रहना अच्छा है मेरी लडली बेटी का वीच्वापन अधित्री और अधित्री अधित्री आध एक मा किन आखों से देख पाएगी किस रदय से साहन कर सकेगे जो होना होगा होगा मा अब तो इस जीवन के स्वामी वही है एक जनम में दो पती आरे कंगा के नहीं होती को आख रहते अंथा भी कोई नहीं मनता सावित्री हम चाहन बुछकर कूल में तुझे नहीं किरने देंगे तुझे अपना यह संकल्प त्यागना ही पड़ेगा संकल्प त्यागने से तो तो अच्छा है प्राण ही त्याग देना मातेश्वरी मैं धर्म संकट में हूँ आज अपने आत्म सबर पड़ और माता-पिता के निश्चे की तक्कर में उलज गई हूँ क्या करूं क्या न करूं मार्ग दो मार्ग दो मार्ग एक ही है सत्यवांस के विवाह अलपायू पती के लिए दिर्धायू करने वाले वट व्रक्ष का निरंतर पूजन आने वाले चेश्ट मास की तेरस, चौदर्स और पुर्णिमा तीन दिन तक मिर्जल, मेराहार, उकवास। चौथे दिन पारण करना उत्तम व्रध है कल्यान हो। कल्यान अवश्यफ होना चाहिए। नारी शक्ती की कल्यानकारी गाथाएं। आज भी धर्थी पर अमर्थ। पती व्रता नर्वदा ने सुर्य की गती रोक दीती। सती व्रिंदा ने भगवान विष्णू को पत्थर बना दिया थी। सावित्थे, सयम और सदाचार से केवरत करना। अखन्द सवभाग्यवति हो बेदी। राजन, मातेश्वरी के संकेत को सवभाग्य मानकर विवहा का शिक्र आयोजंकी। जैसी महमुने की आक्या, मातेश्वरी की इच्छा। पताँ, पताँ, पताँ साम गचन अच्छ। tourism, आज सो आप आनंध की दुओर लाते हुए आ रहे हैं। घड़ बसाकर आ रहा हूं। सत्यवान सावित्रिका। सत्यवान? सत्यवान सावित्रिका। सत्यवान सावित्रिका। मेरी रिचे पावनी के बाद भी आप ने ये विवात करा के अच्छा नहीं किया नारत के हाथ से अभी तक तो किसी का भी बुरा नहीं हुआ धर्मराज किन्टु एक वश्वाद सावित्त्री विद्वा होगी ही मेरी शक्ती को कोई छू नहीं सकता अभीमान से उठा हुआ मस्तक कभी भी जुक सकता है काल के आगे संस्थार मस्तक छुगाता है याम नियम कभी निश्वल नहीं हुआ नारत का आशिरवाद भी कभी निश्वल नहीं हुआ यम्राज मैं सावित्री को अखंड सवभाग्य का आशिरवाद दे चुका हूँ इसका परिनाम एक वर्ष भाद देखेंगे आपकी और मेरी भेट भी एक वर्ष के बाद ही होगी नारायन नारायन आव चले तो देश्वरी के चरण आज कहां चले मृत्य लोग में सत्यवान और सावित्री के स्वागत का आनन लेने इस रूप में नहीं विधाता इस रूप में प्रणादार्य विधाप देखेंगे प्रणादार्य विधाप प्रणादा आउ ही सुखा बन्नारी आउ ही सुखा बन्नारी अपने पती के प्यारी हूँ आउ सचन के वारी आउ पली आरी तुम पे वारी चिख वारी वारी तुम पे वारी आउ पली आरी आउ ही सुखा बन्नारी आउ आउ ही सुखा बन्नारी सत की अंगों थी पेम की जाजन च्याग कटी का धर्म के कशन च्याग कटी का धर्म के कंवन पहलोई ही गुरवर्ती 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 मूति की नत्मी लाज का घजरा प्रीत के जुम के ममता का घजरा प्रीत के जुम के ममता का घजरा इनको सजलू लजबंती, लजबंती, लजबंती हो जाएगा बेरा फार बली बली आओ हे सुखा गन्नारी आओ हे सुखा गन्नारी सासु जी गए पास सुर्जी पिता उनकी से बात करना सकी समझो इसे फुलंती, फुलंती फुलंती पियाके चरं नारी काधन उन पे तुझी ना हरना सकी उन पे तुझी ना हरना सकी यही है धरा चत्वंती, सत्वंती, सत्वंती, करना सभी से चार अब हली हली शक्रफेंगे बिजञे से भार मी, देसे साओ। अचमब, सावित्री ने आश्रम वासि सत्यवान से विवा कर लिया, लगता है इसलिए सुकनिया को सुचना नहीं बेजी, बेजी थी सुचना, तो गई क्यों नहीं? जाती कैसे, राजा ने दंड जो दिया था, मा बेटी दोनों ही पागल, बंड किया उज्वी तो पूरी हो सुकनिया आएका? सक्षी! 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 सुकनिया, सक्षी, क्या हुआ? अरे, तिरी सिर्षकी क्यों बंड हुए है? दर क्यों गई इतनी? पगले गई तो, ले, पानी पे ले. सुकनिया, कुछ बता तू, क्या हुआ? अरे, बता दो ले. अंजाने में, मुझसे अनर्थ हो गया सकी. मेरे हाथ से, किसी तपस्वी की आखे फुट गई. तपस्वी की आखे? कैसे, खेल खेल में सकी. अरी, यह दिखे नैनों के बाद, आज किसी को घायल करके ही छोड़ेंगे. चन्द मन जली कहीं गया. इसको निशाना बनाना है, कोई पंची भी तो नहीं. मनजलियों के मुझाओं पानी सुखाना है. ही, बाप्रे. ओ, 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 ओ. अरे, नहीं रहे, जुगनों हैं, मुझे तो तारे लगते हैं. बुद्धु, तारे कहीं मिट्टी के ठेर में होते हैं? कौन जाने, राजकुमारी के नैन बांग से तूटकर गिर पड़े हूं? अभी पता चर जाएगा, क्या है? मेरी आखें फोड़ने वाली कान है. अले, यह तो कोई पुरूष है, कोई तपस्त्री है. घोर अप्राद हो गया. अब तो सुकनिया को महाराजा शेजियाती, तंट दिये बिना नहीं छोड़ेंगे. कई मुनी ने शराब दे दिया तो, बागो. कुछ नहीं सुष्टा, मैं क्या करू सकी? राइश्चीत. कैसा पैचीत? आँख बिना जीवन, एक बोज होता है सकी. तुने जिसकी आँखे फोड़ी है, उसके जीवन का बोज उठाना ही तेरे अपरात का. राइश्चीत है. रादेश्वर अंगंग में भेंग कर दल हो रही है. राज में वस्त्यकिती, रिशी मुनिया तपस्वी का कोई अनिष्ट हुआ है. अनिष्ट मेरा हुआ है, राजा शर्याती. तुम्हारी बेटी ने मेरी आखे फोड़ी है. राज मेरी बेटी मेरी आखे फोड़ी है. शुकन यारे यह दनुष्बान शाक्षी है. तट्वगून की मुर्ती, मुनिष्रेश्चवन्स. हमारी सुकन या बालक बुद्धी में इसी घातक भूलकर बैटी होगी. उसे क्षमा करे. बैया करे, मुनिष्ट. जयाक्की, इतलिए श्राब देकर उसे भस्म नहीं किया. किंतो क्षमा नहीं कर सकता. पुत्री की भूलका दंड. पिता को जो उत्जी समझे दे, मुनिष्रेश्ट. तो सेवा के लिए पत्नी के रूप मैं तुम्हारी बैटी मांता हूं. बैटी? हमारी सुकन या? नहीं, मुनिष्रेश्ट नहीं. सेवा के लिए जितने दास दासिया चाहिए ले लिजिए. धन वैभाव ले लिजिए. धन वैभाव ले लिजिए. राजपाट ले लिजिए, मुनिष्रेश्ट. हमारी सुकनिया को न मांगिए. सबस्वी के लिए धन, वैभाव, राजपाट सभी नरठक हैं. तब धर्ब और यग्यानी कर्म ही उत्तम है. उनका फल डास दास्यों से नहीं बतनी के ही करने से मिलता है. इसलिए तुम्हारी बैटी महांगता है. दिया लेकर कोई घड़े में नहीं गिरता मुनिवर. हम अपनी बैटी नहीं दे सकते. नहीं? ओम शिवन. माँ! शांत! वंशी शांत! जोद लौटाने की कृपा करें. आपकी सेवा में सुकन्या का जीवन समर्भी थे देव. विकार कीजिए. ओम श्वम. सुकन्या! बैटी! यह तुम्हें कैसा नेने ले लिया, बैटी? अपरादी को दंध मिलना ही जाएए. यह आपी का नेने है, पिताजी. मेरे अपराद का यही एक प्राइचित है. जीवन पर देव की सेवा. होनी होकर ही रहती है. महाराज, आप दोनों स्विच्छा से महरशी चवन के चर्णों में सुकन्या को सौंपकर आशिरवाद लीजिए. मुनिस्रेश्ट को प्रणाम. ओम शिवम. ओ, ओ, सत्वन्ती. सत्वन्त, सत्वन्त, सत्वन्त. अरी, कहाँ गडंचु हो गई थी? अरे, ये तिरा पिता नहीं तिरा पती पुछ रहा है, उत्तर दे. मैं गरी थी, सती-जरी-मरी के मेले में. वा, और ठाके ले आई. पीपड़ी, जाचा इतनी जी है. घंचक्र कहीं की, मैं लेले लाच भी देंगा आती. लाच को तुम्हें आनी चाहिए. जब तक बजाने वाला कोई नहीं, तब तक अपून ही बजाएंगे. नकटी. क्या कहाँ, मैं लगटी? हाँ, नकटी, पूरी की पूरी नकटी. सिल्वक्त्र की तरह बड़ी कग्डियां दोड रही है, चाल रोटी है पका. बूग लग रही है. आज सत्वंती की छुट्टी है. पती देव, सारे बर्तनमाज दौले, ये सती की आग्या है. हाँ, सत्या नाहत हो एसी सती का. बर्तनमाज मैं और सती की पदवी चिपकाए तू. अरे मैं तो जर्म से ही सत्वंती हूँ. धात तेरी शी, लक्षन पूरे के पूरे, वह करकशा के. और नाम सत्वंती, और इस तरह नाम तोलत्वंती होना चाहिए था. सत्वंती वतानी किस गदे ने रख दिया. क्या? मेरा नाम रखने वाला गादा. मेरा बाप घवाँ था. मैं गधे की देती. दिखाऊं तेरह भादा. अरे मर गया रहे! अबर मर गया रहे! आड़े तेरी की बख्षा करो. च्छमा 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 महा महा तत्वंती च्छमा गधा तुमारा पिता नहीं तुमारा पती ने देवी इसे च्छमा कर दो एक गंगा कहीं से आई एक जमना कहीं से आई जगत के बठते चलते चलते संगंगं गई एक प्रीत के पुनित प्रयाग में आके तीरत अनपन बन गई एक गंगा कहीं से आई एक जमना कहीं से आई जगत के बठते चलते चलते संदन बन गई बैकी ने अपने धर्म को निभाया आरे देश की देक बैकी ने अपने धर्म को निभाया एक जनम ने गोटी जनम का उन्य सतीने कमारो संतट जो पड़ो सब हस के सही कभी किसी को वचन करवे न कहीं जब दो आखाने को मारस थी एक दुलहन पूनम बन गई एक गंगा कहीं से आई एक जमना कहीं से आई जगत के बचते चलते चलते संरं बंगे सती को कुछ न पता था के उसने क्या खोया क्या पाया सती को कुछ न पता था के उसने क्या खोया क्या पाया पंजाने ही गंगा का मन सागर पर ललचा जब भाग ने एक पल का खाया और द्याग का जब पवसर आया एक राज मेहन की चंचलता पल भर में संयम बन गई एक गंगा कहीं से आई एक जमना कहीं से आई जगत के बथते चलते चलते संगम बन गए संगम बन गए संगम बन गए संगम बन गए कि यही एक होतम मुनिक आश्रम और वो रही सत्यवान की जोपड़ी कि चाचा जी की दुर्दश्या की खिल्ली उड़ाते हैं आज आओ कि चाचा जी कहूं कि आपका बतीजा मदन हम मर गया है कि जी रहे हैं यह देखने के लिए आये हो मदन कि शमा कीजिए चाची जी अरे बड़ों की आगे बच्चों की क्या चलती है मेरे लिए तो जैसे पिता जी वैसे हैं चाचा जी अच्छा अच्छा कैसे रास्ता भूल गए बदन विजय करके लॉट रहा था बूख लगी थी किन्तु अधीक भूख तो आपके दर्शन की थी तो देखने चलाया आपको देखकर आपको की भूख में पिटे आए हो तो पेड की भूख बिटा कर ही जाओ बेटे अके नहों ता तो फन्मूल भी खा लेता इतनी बड़ी सेना का प्रेक आश्रम में कहां आश्रम में एक जू नहीं अनी जू पलते हैं अधिकी धर्म का पारल हो गाई पीता जी में भोजन का प्रभन करती हूँ तब तक आथिथी विश्राम करें माँ माँ माता काम भेनु मनोरत पूर्ण करना तुम्हारी मही मा है आज आठिकी धर्म को कलंकना लगे यही मेरा मनोरत है मेरी बिंती है मैया मा झाल बेटी सावित्री, अतितियों को भोजन करा। जाओ। भोजन करा। मा, मा, पिता जी, मा, पिता जी, भोजन बन गया है, अधिति पधारे। बात की बात में इतने लोगों के लिए भोजन बन भी गया। देहलक्षवी के हाथ में अनपुर्णा का निवास होता है, मदन। भोजन के लिए जाओ, बेटा। जाओ, बुलाओ सेना को। आए, आए आए आप मेरा तो पेट भले फट जाए पर आज कुछ नहीं छोड़ना है कि इतना स्वादिस्थ भोजन बनाने वाले हाथ मेरे कले का हार बने होते तो जीवन कितना स्वादिस्थ हुआ होता जिस स्वाद के लिए आज भी तरस रहा हूं आवित्री प्रिये अरे यह सब क्या है रोजन तों इसको क्यों दिया मैं कोई भूखा शणारती होकर नहीं नीमंदम पाकर आया हूं किस ने दिया पिता जी यह आपके चेचरे भाई मदन से नहीं पिता जी का राज घडब कर इस दशा में पहुंचाने वाला मेरा भाई नहीं हो सकता मैं इसे अभी अपने द्वार पर शत्रु का भी सत्कार करना क्रस्त का सनातन धर्म है आरिए चलो पोजन करके जाए अन्न का अनादर करना अच्छा नहीं सावित्री से सावधान धर्मराज काम देनु और वट्वर्ख के नित्त पूजन से साथ ससर की सेवा से पात वर्थ धरम के पालन से आश्रमवातियों रिशी मुनियों और प्रह्मनों के आशिरवात से सावित्री के पुन्यका भंडार पलपल बढ़ता जा रहा है चिंता मत करो चित्रगुप्त, सत्कर्म से आयूश को भढ़ाना, घटाना मनुष्य के हाथ में नहीं इन तु सतीत की जड़ को जबलेती पहले उखार देना है मंदा है ताले वंपत्रम्दे सावित्री के नित्कर्म में बाधा डालने का उपाय करो ताले वंपत्रम्दे वह बाधाना को रही सावित्री? मैं बनता हूँ सत्यवान और मैं बनता हूँ सुखन्या और करते इसका व्रत्त भांगा आज ही नच्खचपन कैसे सुझा? अवसर सब सुझा देता है आज भी ऐसे अवसर की तांक में रहते है यह मुझे पता नहीं था पता होता तो तो प्रती दिन इसी समय पानी भणने के बहाने आज आया करती आज कैसे आई? आज पिता जी के धर्मकारे में पानी घट गए पता जी के धर्मकारे और माता जी की सेवा में ही सारा जीवन बिताने के लिए विवा किया था या पती का ध्यान रखने के लिए पती का ध्यान रखना तो पती का व्यक्तिगर धर्म है आरे सिर्थ स्वरुप माता पिता की सेवा करना पारिवारिक धर्म है वे नेतरहीन हैं, उनके सहारे हम ही हैं तो तुम उनका सहारा बनी रहो, मैं अपना सहारा डुटता हूँ आरिया आरिया काविट्री, मैं तुम्हें अंतिम चैतावनी देता हूँ मेरा साथ देना है तो ये सेवा व्रत अपास वट पूजन इत्यारी छोड़ दो सेवा व्रत पूजन ये सतकर्म तो जीवन के आधार है आरी इन्हें कैसे छोड़ा जा सका है तो मैं तुम्हें छोड़ता हूँ अचानक ऐसा परिवत्त आज आरी को क्या हो गया प्राण प्यारी दुकन्या तुम यहां हाँ बठे पती से उपकर आश्रम थोड़ आई हूँ मैं भी सावित्त्री के व्रत और उपवास से उप गया हूँ दुकन्या आओ हम दो दुखी एक होकर सुखी हो जाए आरी मेरे पीछे क्यों आई हो आज आपका मत स्वस्त नहीं लगता चले आश्रम चले सुकन्या तुझा अपने पते के पास है मैं अपने मन के सौमीनी हूँ तू आखे देने वाली कौन है तूम चलो यहां से नहीं तो आजो आज़ो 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 अशाओ क्या ज़ती क्यों आज़ो आज़ो आपक Πार तो जहाए मर 큰 जहाई जहाए हुआए अ度 Ist तर जहाए जहाहाई जहाए मित्री प्रिय आरे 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 क्या बात रो क्यों रही हो प्रिय आरे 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 मैं संसार में समस्या बनकर जन्मी हूँ मैं जो जो शयथा और आत्मरिश्वास का दीब जलाती हूँ जो तो उसे पुछाने के लिए आरे का एक ना एक जोका आता ही रहता है मैं नहीं पाती किसको क्यों इतने युश्या है किसी ने तुम्हें कोई दुख बोज़ाया है प्री ना आराया सुख दुख के संगम को ही तो जीवन कहते हैं बेटी सावित्री जहां सिद्धान वहां संगर्ष जहां सत्कर्म वहां विरोध जहां लगन वहां जलन भी होती है आधियां उठती रहें और विश्वास का दीप जलता रहां इसी में तो जीवन की सफलता है बेटी सावित्री अपने सत्थ और कर्म से डिगना नहीं ना आरा ना आरा ना आरा आरा ना आरा ना आरा आरा ना आरा अब यहाँ कब इया यह साप करकर सोते है पर अपने करमगों रोते है देवी रो एटा है गाए मेरी घगरी जखा जखो नी चाहिए ऐसी जखा जख के कोरी घगरी भी उसके आगे पानी भरे यह देख अनाड़ी पटी देव ने मेरी खत्याराश कर दिया मैरे माईके का निसान भी मिता दिया अभी दिखाती हूं ते रहवा तान तान नाङ ने ओने ओने, मोदे, मोदे जोने का कमल अरे सूरी कमल, पकर, पकर, पकर कि इतना है, यह तो कोई मायावी फूल लगता है, मेरा हाथ लगते ही काला हो गया अरी तेरा हाथ चंदर सूरिर को लग जाए तो वो भी काले पड़ जाए संसार में अंधिकार ही अंधिकार हो जाए बराबर है सतवन्ती के आगे जूठे का मुखाला और सच्चे का बोल बाला समझ गया ना? समझ गया, तेरा मन कितना काला है मैं वो भी समझ गया क्या कहा? मेरा मन काला? अभी खोलती हूँ तुम्हारी ठोपडी कासा भाप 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 भा इससे यहां लाने वाले सती कॉल्ष है सती सुकन्या जिसने अपने कर्टव्य के आगे पिता का राज्य वैभव फुक्राकर अंध और व्रद्ध जीवन रिशी की सेवा में जीवन अरपन कर दिया जिसकी एक एक सांस में ट्याद की भावना भरी जिसका डगड़ सत्धर्म के साथ बढ़ता है विश्वास कैसे हो दे वर्षी वश्वास के लिए प्रमान और प्रमान के लिए परिक्षा ना आरा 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 परिक्षा आह, सुन्दरी, प्रकृटी ने ये रूप कमल धूप में जुलसने के लिए नहीं, नैन सरोवर में खिलने के लिए दिया है, ये मदमाता यववन जीवन में रस बरसाने के लिए है, तरुणी, मेरे जीवन का मुल्यू, मेरे पती जानती है, तुम्हारा पती कैसे जानेगा, उसने तो तुम्हारा रूर पुरंग देखा भी नहीं, बुद्धा, अंधा, चुप रहो, तुम आख रहते में भी अंधे हो, तरुन होते में भी खुसट हो, विवा के आदर्श को तुम क्या समझो, विवश्ता को संतोज भले ही मान लो सु सुन्धे तपस्वी से पल्ला छुडा लो, और हम दोनों वे जो भी तुम्हें जचे, उससे भी वहा कर लो, संसार में हमसे सुन्दर कोई ने, सुन्दरी, हमारे सुन्दरिय से कामदयो भी लजजित है, सुन्दरिय का ढोल पिटने से पहले, पानी में अपने मुखडे से है, मैं बंदर, मैं गठा, हम ने उताव के वैजिन अश्मिनिक मार है, सुरिय पुत्र, संसार को प्रकाश देने वाले सुरिय देव, और उनके पुत्रों के मन में इतना अंदकार, ऐसा फेष्ट विचार, हमने तुम्हारी परिष्या ली थी, देवी, तुम्हारा त्याग, तुम्हारा सतधर्म, अनुपम है, उसके फल स्वरूप, हम तुम्हारे पती को नया जीवन देना चाहते हैं, देवी, हमें महर्शी के पास ले चलो, आईजी, महर्शी चवण को अश्वणी कुमारों का नमस्कार, जवताओं के वैद, अश्वणी कुमारों की किरपा कैसे हुई, महर्शी की सेवा के लिए, हम आपके नेत्र और शरीर पर आयूरवेट का विशेश प्रना चाहते हैं, महर्शी, काया कल्ब, तो आपकी ये किर्पा मेरी पतनी सुकन्या पर होगी सूर्य कुमार, ये उसके सुख सौभागिये के उद्य का संकेत है, आदेश दीजिए, प्रयोग जल में करना होगा मुनिवार्ट प्रयोग सफल होने तक प्रतिक्षा करनी होगी, करूगी, जब तक आप लोग मेरे देव को लेकर लोटेंगी नहीं, मैं यही प्रतिक्षा करूगी चिंता ना करना सुकनिया, अश्मिनी कुमारों पर विश्वास रखना महारानी, महारानी संदेश वहां कहता है कि आश्रम में न सुकनिया है न चवन रिशी क्या, आश्रम छोड़ गए, तो ग्रेय कहाँ कुछ पता नहीं, चलते हैं डुनने चली मेरी तेव कहा है? इनों में तुम्हारे पती कौन है, पहचान लो, यह तुम्हारी का सोटी है सपी, पहचानो देवी कैसे समस्या है? मैं अपने देव को कैसे पैचानो? क्या उपाय करो? आप तीनों में से कोई, मेरे एक प्रश्न का उत्तर दे? पूछो, पूछो अभी उसकी दोनों आखें चमक रही थी, वहाँ आई योवन की आंधी और आखों की जोथ बुजी गई देव देव जो तुम्हारे नए जीवन को अधिक आनद मैं कर देगा मैरू की कोठरी सजाके तुत्रे में पलक बिछाओ फिर परकों का दाल के परदाओ अपने पिया को और जाओ मेरे दुनियों बदन गई आज रहे मेरे दुनिया बदन गई आज रहे आज रहे आज रहे मैंने पहना है मैंने पहना है फूलों का ता आज रहे मेरे दुनिया बदन गई आज रहे आज रहे दुनिया बदन गई रूम मेरा करता है तर्ठर फंग फंग मेरा करता है नर्टर रूम रूम मेरा करता है तedelतर मेरा तो सपन सच हो जया रे जीवन में मेरे भुआ करी बर्खर मेरे हरने ओ मेरे हरने रखी मेरे नाजरे नाजरे मैंने पहना है ओ मैने पहना है फूल का ताजरे मेरे दुनियों बदल गई आज रहे मेरे दुनियों नाच अधियों चिया के पुझारन घड़ी है ये रस्वत्ति हो कभी कभी को बात बात में बात यहां के बनती मेरे अंतर मन में है दम की मेरे दिया की डोती मैंने पाया है तिफुन का राजरे राजरे मैंने पहना है मेरे दुन बदल गई आजरे आजरे मैंने पहना है मैंने पहना है पूरो पता आजरे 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 है पिता जी माँ सुकन्या तू जिसके साथ प्रेमा लाब कर रही थी वो दुराजारे कौन है वही है पिता जी मेरे पती हमने तेरा हाथ इस विलासी युवक के हाथ में नहीं अंध व्रिद चवंध रशी के हाथ में दिया था सच है किन्तु देवताओं के वैद अश्वनी कुमारों ने उसकी काया पलट कर दी व्रिद को तरोन बना दिया अंधे को आखें दे दी ये भी सच है वासना के केड़े हमारी भोली भाली बच्ची को योवन के जाल में पता कर सच्चाई की साखसी दे रहा है पिताजी संद्या में सब्त्य को आप लांशन लगा रहे हैं अपनी रख को कलंकित कर रहे हैं तुम्हारे पिताजी का संदेह दूर करने के लिए मैं परमार देता हूं अम्श्वण यही चवंडिशी है चवंडिशी यही है यही चवंडिशी है राजा शर्याति विश्वास को गया महर्सी अम्श्वंड आप धन्यवे बूल में मेरे मुझ से जो भी अपमान सुचक शब्द निकले हो उनके लिए में ख्षमा मांगता अचानक परिवरतन में विश्वास ना करना भूल नहीं मानो स्वाभाव है राजन बेटी पिताजी मा सत्यवान की आई अब केवल एक वर्ष की शेष रहें आई पायूग पती के लिए दिद्धायूग करने वाले वत प्रश का नेरंतर पूजन सावित्यी सयम और सदाचार से एवरत करना आरिया तुम्हारा हाथ काप रहा है पीए लाओ अंतीन तीन स्वस्तिक बनाकर मैं चित्रकारी पूरी करती हो नहीं आरिया नहीं मैं नहीं चाती कि ये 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 पूरी हो क्यों तुम तो सदा पूर्णता में विश्वास करती हो सभी इच्छा ये पूर्ण करती है हो कोई-कोई इच्छा ऐसी भी होती है आरिया जो पूर्ण होने पर मनुष शुन्य हो सकता है आपोड़न रहने पर मनुष को सहस रहता है आप कहें तो मैं मैं एक व्रत करना चाती हूँ कैसा व्रत है? निरजल, निराहार तीन दिन का उपॉस चोथे दिन पारण ऐसा कठीन व्रत किस लिए पूरी? पती की तिरगायों के लिए मुझे क्या हुआ है? अच्छा अठा करता हूँ डटकर परिश्रम करता हूँ और मेरी आयू तो तुम होती है माता मैं अपना अखंड सवभाग्य व्रत निर्वीकन पुरा कर सको ऐसे शक्ती दो व्रत पुरा होने तक तुम्हारी सेवा न कर सकोंगी मा मुझे ख्षमा करना शक्ती स्वयम सफल होती है बेटी सावित्री मेरा आशिरवार तुम्हारे साथ है आप सब की इच्छा ही मेरा मनोबन है हम सब की इच्छा है देवी आपका मनोबल बड़े है हे दिरखायू करने वाले वठ दादा नारच जी की भविश्यवानी और यम्राज के विधान के अनुसार आज से चौथा दिन मेरे पती के लिए खातक दिन है पती की आयू बढ़ाने के लिए मैं ये व्रत कर रही है मेरे सुहाग की रक्षा का भार तुम पर है मेरे सावित्री तब कर रही है उसका तब खंडित करने की जेश्टा करो सावित्री से टक्कर आने लगा है जल तो तो तक्कर यम की अध्या का विचार नहीं पालन की आजाए रही सत्यवान तेरी तिरगायू के लिए तेरी पत्नी कितना कठी नवरत कर रही है और तु यहाँ चैन से सुएगा चा तेरा भी स्थान वहीं है चंदर हाँ मंदर वो रही सावित्री हाँ बस तो मैं साब बनकर उसके पाव में ही लिपट जाता हूँ और उसका व्रत बनकर देता हूँ बेटी सावित्री अब आखे खोलो बहु जागो बेटी तुम्हारा अखंद सोभाग्य व्रत उन्हों नहुआ तुम्हारा सुहाग अटल रहे बेटी तुम्हारी मनो कामना पूरी हूँ सुखी रहो बेटी अब पारण कर लो बहु पारण सुखी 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 तुम्हारी में सुखी ऐसा कठी द्रत पूरा कर लिया सुकर न तो अकेली आए अकेली तो साज भी नहीं ले सकती किन्तु वे तो बड़े थे और यह युवा कौन टपक पड़ा यही न यह देवताओं की वैस्ते अश्मीनी कुमारों की तया का फल है सकी यह सती के चरित्र का प्रताफ है सकी ब्रत पुर्णा होती के रूप में हम सभी मिलकर वट राजा से आशिरवाद मांगे बर्दान मांगे अमन सुहाग मांगे उच सो मनाईश मेरा करदोरे अमर सुहाग बर्दो वट राजा मेरा करदोरे अमर सुहाग बर्दो वट राजा बर्दो वट राजा ए मेरी चुडियां आमर करो बिंदियां आमर करो जुडिया आमर करो, जिदिया आमर करो भाग में लागे लाग, वर्दो घत राजा वर्दो घत राजा हुमिला कर दोले आमर सुहा वर्दो घत राजा मुझे पे रखियो ममता माया आई शरण तुहारी एक सुहागन पल पल छिन छिन रहे पिया की प्यारी रहे पिया की प्यारी एह मेरे रत को सफल करो पथूच वल करो सेवा में लागे लाजा वर्दो घत राजा वर्दो घत राजा हुमिला कर दोले आमर सुहा वर्दो घत राजा भनवे बहुत जोल समझे के मैं प्रीतम घर आई मैं प्रीतम घर आई प्राज पाथ के खाट को छोड़के पति भक्ति अपनाई हे दिरी पत को रखना पत को रखना पत को रखना बढ़ता रहे अनुराग वर्दो वट राजा मेरा प्रदो रे आमर सुहा वर्दो वट राजा ये को सुम लो लो ये पंपं शुभ दिन है भक्ति का शुभ दिन है भक्ति का मेरे पती की रक्षा करियो ये है वचन एक सती का ये है वचन एक सती का ए कुछ ऐसा करो मेरे पूरब जनम के सब बुल्य जाए जाम वर्दो वट राजा मेरा करदो रे अमर सुहा वर्दो वट राजा मेरा करदो रे अमर सुहा वर्दो वट राजा मेरा करदो रे अमर सुहा वर्दो वट राजा ए मेरी चुडियां अमर करो बिंदियां अमर करो चुडियां अमर करो खाग मे लागे नार मेरा करदो रे अमर सुहा मा देश्वरि आज बोन दिन है, सावित्री के सुहाग की लाली धोने के लिए काल की काली बदली बढ़रा रही होगी सावित्री का सुहाग कुभारी लाज है, अपनी लाज रखना मा, रक्षा करना, रक्षा करना साविस्त्री के एखंड़ सुभार के ब्रतकावी अन्तिन दिन आजी ही है मादू आरे, आरे, मेरी बिंती, क्या आप बन में आज न जाएं? क्या हो प्रिये? वो पारण का दिन है ना, मेरा मन नहीं चाहता क्या आज आप बल भर के लिए भी मेरी आँखों से दूर रहें नेटिक कर्म में बाधा नहीं होनी चाहिए समिधा तो लानी ही होगी तो, हाँ, तो मैं भी आपके साथ बन चलूँगी बन में काटे चुबेंगे प्रिये आज काटो की चुबन भी सुख देगे आ रहे है प्रिये अबास और ब्रत से तुम निर्बल हो गई हो नारी का बल पती ही होता है आपके साथ निर्बलता कैसी आज ही ऐसा हट क्यों हट नहीं आग्रह कर रही हो बहू कैसा अग्रह कर रही है बेटा सत्यवान देखिए ना पिता जी तीन दिन के उप्वास के बाद अब तक पारण नहीं किया और मेरे साथ बन चलुए पारण तो कर लेती बेटी पारण तो सुर्यास्त होने पारण पत्ति पुजन करके ही करूंगे माता जी ये मेरा संकल्प है पीता जी आरे के साथ बन चाने की मुझे आग्यां देजी पीती जब से हमारी पुत्रबधू बनकर आई हो आज पहली बार हमारे सामने ऐसी इच्छा प्रगिट कीज़े आनन से जाओ प्रग्यास्त हो आज सत्यवान की आयू पूरी हो गई वो जंगल में लकडी कातने आ रहा है उसका उनकर जाओ के पाल प्रगिजा उनकर दोग्यास्त हो आए प्रग्यास्त हो आए झाल पुझाओ। प्रग्यास्त बॉड़ झाल कुछी। पॉड़ आरी.. निचे भाजएए पज़ा आई, आई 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 अरिय... अरिय... अरिया... अरिय... अरिय... तद्वान को तक्षक्स में जस दिया है उसका खवान खोपरी मेचका हुआ उसे ले आओ बहुत आवित्र हुई तो... तो... क्या... मैं आपकी परचाई आपसे अलग नहीं हो सकती जैसे पानी बिना मचली जी नहीं सकती जैसे आपके बिना महत नहीं जी सकती नहीं जी सकती नहीं जी सकती प्रेज प्रेजर प्रेज़ अब आप आप कि अब कि कि आप कि सत्य की जौला सत्यवान की रक्षा कर रही है सावेत्र के होते हुए सत्यवान का प्राण हम तो क्या हमारे बब पाप भी नहीं ला सकते सत्यवान का प्राण मैं लाओ कि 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 हंसा राणा ना जाओ छोड़के हकेली मुझेको ना जाओ छोड़के हकेली हंसा राणा जगत की आँखों में ना बना मुझेको प्या पहली ना जाओ छोड़के हकेली हंसा राणा कि नाओ छोड़के रां आप जाओं है इतम मेरे इन जुना सूना करके पिंजुना सूना करके परबत जैसा पोझा मेरे जीवनों पर धरके जीवनों पर धरके मैं तो तुमारे संग में साजना मैं तो तुमारे संग में साजना दो दिन बीना खेली ना जाओ ना जाओ छोड़के अचेली अंसा जाणा अंसा जाओ उसंग अंसा जाओ अंसा अंसा लंबे सफर पर जाना है तो, मुझे भी संग ले जाओ, मुझे भी संग ले जाओ, प्यान छोड़ो बीच भवर में, मुझे भी पार लगाओ, मुझे भी पार लगाओ, ना जाओ, ना जाओ, छोड़ के अखेली हंसा ना, ना जाओ, छोड़ के अखेली मुझे को ना जाओ, छोड़ के अखेली हंसा रामा ठाओ, ठाँ, याओ, एली हंसा का ना झाल झाल हुँआ प्रॉब्ण प्रॉण अ अ जैंसे मेरे पती के प्राज लेने वाले प्रगट हो जाओ धर्मराज धर्मराज वेदों में कहा है पत्मी-पती का आधा अंग है पती के बिना यह आधान किस काम का इसलिए मेरे पती का प्राण लगता देजे आज तुमारे पती की मिर्त्यू विदी का विधान है उसका प्राण ले जाना मेरा धर्म है अपना धर्म पालते हैं एक पत्मी का धर्म बिगाड कर मुझे पत्ती से दूर मत किजे देवता साथ ले चलिए नहीं तुम नहीं आ सकती मेरे धर्म ब्रत और सत कर्म मैं पती की प्राण साथ जा सको एसी गती की शक्ती दो पती के पीछे जहां तक तुम्हे आना चाहिए आ चुकी अब जाकर उसके शव का दास इसकार करो पती-पत्नी का संबंध शरीर से नहीं आत्मा से होता है जहां पती की आत्मा वहीं पत्नी की गती है यह वैतरनी है साथित्री इसके पास तुमा नहीं सकती इसलिए लोट जाओ हे माता काम देनू आपके सहारे वैतरनी पार की जाती है मुझे भी वैतरनी पार कराती है हज छोड़ के लाओ जाओ साथित्री आगे देव लोग है वहां तुम सरह जा नहीं सकती जय महाकाली जय महासर्श्वती जय महालक्ष्णी क्या हुआ नारज जी आप इसे गबराय हुए क्यों है कोई खत्ना हो गए भयंकवजुद्ध गंगोर संग्रा गंगोर संग्रा किसमें सावित्री के सितित्व और यम्राज के अभंकार्म आज लगता है संसार से सत्यों का नाम ही मिल जाएगा धर्म, ब्रत, सत्कर्म, पूजन, इद्यादी का अमुल्यन हो जाएगा पहले पसीना तो पूछ लिजे नारच जी सावित्री का हमें पूरा ध्यान है आप जानते ही पती-पत्मी का साथ चनम-चनम का होता है मैं तुमारी पती-भक्ती से परसन्य हूं, सावित्री सथ्यवान के प्राण के सिवाए मैं तुमें सब कुछ दे सकता हूँ कोई वर्मान लो मेरे अंधसास ससुर को आखे मिल जाए वे अगनिया और सूर्य के समान तेजस्वी हो जाए तपास तो सावित्री, यह त्रिशूल तुमें देवलोग पार करादेगा आगे ब्रह्म लोक है पती बृतिक वहाँ अग्या बिना देवता भी नहीं जा सकते पती को पाना तुमारे लिए संभव है लाड़ जाओ सती निश्फल प्रयास मत करो प्रयास करना मनुष्य का धर्म है और धर्म ही धर्मराज को प्रिये है फिर मुझे धर्म के मार्ग से विचलित होने का आदेश क्यों दे रहे हैं तुमारी धर्म संगत बाते सुनतर मुझे तुमारे पती भक्ती होती जा रही है सती पती के प्राण के सिवार कोई तीसरा वर्दान लेकर लोट जाओ मेरा कोई भाई नहीं है मेरे माता पिता के सो ऐसे प्रतापी पुत्र हों जून का वंच चलाएं तथास्त यह यंदार है सती इसमें मेरी आग्या बिना कोई नहीं जा सकता अब ना उट जाओ मैं अंतिम बार कहता हूँ बेटी अब जाओ जाओ बेटी आपने मुझे बेटे कहा आप मेरी धरम के पिता हुई क्या पिता अपने द्वार में जाने से पुत्री को रोकेंगी ओ बिचेत्र हठीली मैं पिता के नाते आज्या देता हूँ कि अपने पती के प्राण के सिवाय कोई अंतिम बारमान दो और लौट जाओ कल पराक्रम से परिपूर्ट कूर को बढ़ाने वाले मेरे सौब आवरस पुत्र हो आपका आभार अब भी थड़ी हो पेपा की आज्या नहीं मानोगी नाहीं लोटोगी नाराय नाराय कैसे लोटेगी यमराज वर्दान तो देते हैं पर वर्दान कि स्थिती को नहीं समझते बला सोचिए तो एक पति-व्यता-णारी को पति के बिना कुत्र कैसे होंगे मेरे पती का प्राण आपके हाथ में उन्हें जीवन देजे अपना वर्दान सच केजे पेटी सालित्प्री तुमने सिद्ध कर दिया कि व्रत और सत्कर्म की शक्ति याम के नियम को भी तोड सकती है सत्यवान की आयू का लेखा देखने के साथ सावित्री के सुहार का भी लेखा देख लिया होता तो आज नारा यह यह तुम्हे त्रंक सत्यवान के पास पहुंचा देखा जाओ अपना संसार बसाओ आणाम का अपना मैसा कि वान का पान चल्टा हो नारा यह नारा यह तुम्हें भाल बगला झाल है है अधिये अधिये बहुत देर तक सोता रहा ना प्रिये जगाया क्यों नहीं आधि पर रात बहुत बहुत बिच चुकित सभी चिंजा कर रहे होंगे चलिए चलिए ना महा सती, इस दुखियारी को ख्षमा करो, मैंने आपकी बात नहीं माली और पती देव को त्रास दिया, मेरे सारे पाप फूट निकले, मैं महा पापिनी हूँ, मुझे परदाया करो, मुझे धीक करदो नारी के लिए सभी दुखुखा नितान पती की सेवा है, अपने पती को प्रणाम करो, इनी से ख्षमा मांगो पती परमेश्वर पती परमेश्वर जय हो महा सती की महा सती की जय हो भाईया कौन है रे बाभी मुझे खवा करो आपि मेरे सुमपर बहुत बड़ा अचारतिया है मैं घौर पाती हूँ मुझे रक्षा मेरे खवा मुझे खवा करो रक्षा करो पश्चा तप होते ही पाप में चाते है भाई उठो भाई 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 पिता जी ने राज जी लोटाने कर निश्य करके तुम सब को बुलाया है मैं आस्रम गया था तुम लोग भी नहीं थे और चाजा और चाजी जी भी नहीं थे मा और पिता जीवा नहीं थे नहीं कहा गया हूंगी पिता जी पिता जी मा आस्री आखों में जूती आ गई जी चमतकार कैसे हुआ सत ब्रत और धर्म के आचरण से क्या नहीं हो सकता एक चमतकार है ये सतका और पती ब्रता के ब्रत का एक उज्वल पन्ना है भाई नारी के जीवन पत का स्वामी को जीवन दाल दिया सावित्री मेरा प्रणाम तुहें ये जगत तुहें एक दिन देगा एक महा सती का नाम तुहें मेरा करदो रिया मर सुहां वर्दो वत राजा मेरा करदो रिया मर सुहां वर्दो वत राजां ए मेरी चुडियां लर परो विपियां लर परो मेरा करे ब कर दो वो वर्दो वर्दो राजा भत्री मेरा प्रुड़ सुहां वर्दो रिया प्रीजों वर्दो प्रूब लो ऴरु़ दया झाल झाल